Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो हम यहाँ चैप्टर नंबर 9 कंटिन्यू कर रहे थे हमारी ANCIENT HISTORY की सीरीज का, जिसका नाम है JAINISM AND BUDDHISM। तो शुरू करने से पहले चैनल को subscribe कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस जरूर करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें। तो आइए जानते हैं क्या कॉजेस थे, क्यों ये JAINISM BUDDHISM निकल के आया, आखिरकार क्यों हमारे समाज का इतना बड़ा पार्ट बना उस वक्त JAINISM और BUDDHISM। तो स्टोरी देखिए ये है कि जो सोसाइटी थी उस समय डिवाइड हो गई थी ब्राह्मण में, मतलब कुछ चार वर्ण आ गए थे जो आज तक चल रहे हैं, लेकिन उस समय आए थे ये ये कुछ लेटर वैदिक पीरियड के टाइम की बात है, है ना। पुराने पूरे प्लीज लेक्चर्स अटेंड करते हुए आइएगा, आपको स्टोरी ही लगेगी, अदरवाइज आप बीच से एकदम से आओगे तो आपको प्रॉब्लम होगी। तो कुछ चार वर्णों में सोसाइटी डिवाइडेड थी। पहला था ब्राह्मण, दूसरा क्षत्रिय, फिर था वैश्य और आखिरी में थे शूद्र। तो स्टार्टिंग ये दो थे, ये ब्राह्मण और क्षत्रिय, ये तो समझ लो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हुआ करते थे। रही बात वैश्य की और शूद्रा की, तो इसमें मामला ये था कि ये थोड़े इन दोनों के, मतलब ये दोनों ब्राह्मण और क्षत्रिय के नीचे हुआ करते थे। लेकिन अगर हम बात करें तो जो ब्राह्मण है, जो क्षत्रिय हैं और जो वैश्य हैं, इन तीनों के पास एक राइट था, वो था सैक्रेड थ्रेड का। सैक्रेड थ्रेड मतलब कि जो जनेऊ पहनते हैं ना, जनेऊ ये पहन सकते थे, है ना। तो जो वैश्यास थे उनको यहाँ पे इनके साथ रख लिया गया था। तो मतलब ब्राह्मण और जो क्षत्रिय हैं उनके साथ वैश्य भी थे, तो तीनों ही वर्ण थे और तीनों ही इन तीनों ही को कैटेगरी में रखा गया था द्विज की। द्विज मतलब ट्वाइस बॉन्ड, है ना। तभी ये जब जनेऊ पहनते थे ना, तो जनेऊ पहनने के बाद कहते थे कि ये दोबारा जन्म हुआ है इनका एक तरीके से, ठीक है। तो ये ट्वाइस बॉन्ड मतलब द्विज की कैटेगरी में ये तीनों ऊपर के आते थे। वही जगह शूद्रास को अलाउ नहीं था ये सब पहनना। अब देखिए द्विज क्या था, मैंने बता दिया, ये सैक्रेड थ्रेड को पहनना, है ना, और वेदों को पढ़ना, है ना, from which Shudras were kept out. वेद वगैरह पढ़ने की शूद्रास को इजाजत नहीं थी। शूद्रास खाली इन तीनों वर्णों को जो है सेवा करते थे, इन तीनों वर्णों की, इनके हिसाब से मारपीट जो भी ये पीटे पाटे तो पिटते भी थे बेचारे। तो ऐसी हालत थी कोई शूद्रास की। जो औरतें थी इनको भी यहाँ इस समय तक देखिए क्या हो गया था कि ये भी वैदिक स्टडीज नहीं करती थी, है ना, नहीं इनको अलाउ नहीं था कि ये भी वैदिक स्टडीज कर सके। और अगर हम शूद्रास की बात करें तो ये डोमेस्टिक और एग्रीकल्चर स्लेव बन के भी अब इस समय आ गए थे, है ना। धीमे धीमे चीजें बढ़ रही थी, क्राफ्ट्समैन, लेबर, है ना, ये सब बन गए थे ये वैदिक टाइम के बाद, मतलब पोस्ट वैदिक टाइम में। काफी क्रूअल, ग्रीडी और कभी-कभी इनको अनटचेबल भी जो है, बाद में तो काफी ज्यादा अनटचेबल जो है मतलब छुआछूत के हिसाब से इनको जो है वो डील करा जाने लगा, है ना। बहुत ही बुरी तरह से इनका बेचारों का जो है वो ट्रीटमेंट होता था उस वक्त।
अब देखिए वर्ण डिवाइडेड सोसाइटी की वजह से क्या हुआ, टेंशन हो गई है ना, इतना जो सोसाइटी में जो वर्ण वर्ण जब डिवाइड डिवीजन हो गया, ये उसको पीट रहे हैं, वो छोटा है वो बड़ा है, इसकी वजह से काफी टेंशन हो गई सोसाइटी में। हमारे पास कोई ऐसा प्रूफ तो नहीं है कि क्या रिएक्शन रहा था वैश्यास का या शूद्रास का, बट मामला क्या हुआ, जो क्षत्रियास थे इन्होंने भैया ब्राह्मण्स के अगेंस्ट, है ना, जो प्रिंसली क्लास हुआ करता था उसके अगेंस्ट बहुत ज्यादा जो है वो प्रोटेस्ट करा, है ना। और अगर हम बताएं आपको दो सबसे इंपॉर्टेंट जो, जो है जैन और आपके बुद्ध, है ना, बुद्धिज्म और JAINISM के जो सबसे दो इंपॉर्टेंट जो फाउंडर्स हैं आपके बताऊं तो ये वर्धमान महावीरा जिन्होंने JAINISM लेकर आए और जो गौतम बुद्धा जो, अ, बुद्धिज्म लेकर आए, ये दोनों ही दोनों क्षत्रिय क्लैन से बिलोंग करते हैं, है ना। तो ब्राह्मण्स के अगेंस्ट ये दोनों ही, अ, जो है इन दोनों धर्मों को लेकर आए थे। इसके पीछे जो मेन कॉज था नए रिलीजन को लाने के पीछे वो ये था कि एक नई एग्रीकल्चर इकोनॉमी आई थी नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया में। समझिएगा, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में क्या हुआ कि एक नए तरह की एग्रीकल्चर इकोनॉमी आई। अब मामला क्या था कि जो ब्राह्मण्स थे ना, ये क्या कर रहे थे, ये भाई ऑब्वियस सी बात है कि अ, अ, जो सैक्रिफाइसेस के चक्कर में, अ, जो एनिमल्स हैं उनका सैक्रिफाइस कर रहे हैं, है ना, मार रहे हैं। जब एनिमल्स को मारोगे भाई तुम तो कैसे ही इकोनॉमी जो है वो, अ, आगे बढ़ेगी, है ना, कैसे प्रोग्रेस होगा इस नए एग्रीकल्चर का। तो इस पर रोक लगाने के लिए ये सारी चीज़ें, अ, जो है, अ, ये लोग सामने आए कि भैया ये रुकेगा नहीं, है ना, तो एग्रीकल्चर कैसे ही आगे बढ़ेगा, है ना। अब ये देख सकते हैं यहाँ पे कि agriculture economy based on island ploughshare, इसकी वजह से क्या था, इसमें बुलॉक्स का यूज होता था, है ना। अब ये फ्लरिश क्यों नहीं हो पा रही थी, क्योंकि एनिमल हस्बेंड्री वहाँ पे जो है, अ, क-, की कमी पड़ रही थी। वैदिक प्रैक्टिस में क्या था कि भैया तुम कैटल को मार डालो, सेक्रीफाइस कर दो उनका, है ना, तो ये प्रॉब्लम थी। तो भैया रोक लगानी थी, तो रोक लगानी थी कि भैया देखो एग्रीकल्चर इकोनॉमी अगर बढ़ानी है, स्टेबल करनी है, तो हमें कैटल की जो किलिंग है, है ना, इस पर रोक लगानी पड़ेगी। इसने ये जो पीरियड था इसने एक नई बिगनिंग देखी कॉइन्स की। पहली दफा यहाँ पे कॉइन्स हुए जिसे कहा जाने लगा पंच मार्क्ड कॉइन्स, है ना। पंच मार्क्ड कॉइन्स ये कब आए, फिफ्थ सेंचुरी बीसी में आए हैं, याद रखिएगा बहुत ही कायदे से। ये सर्कुलेट हुए हैं पहली बार ईस्टर्न उत्तर प्रदेश और बिहार में। देखिए कुछ देखने में इस तरह के लगते हैं पंच मार्क कॉइन्स। अब देखिए जो वैश्यास थे उन्होंने सपोर्ट करा दोनों ही महावीरा को और गौतम बुद्धा को। क्यों? मतलब वैश्यास मतलब जो थर्ड वाला जो धर्म था उन्होंने, अ, वैश्यास ने सपोर्ट करा महावीरा को भी और गौतम बुद्धा को भी। क्यों? क्योंकि इनको कुछ एक ऐसा रिलीजन चाहिए था जो इनकी पोजीशन को इम्प्रूव करे, है ना। अब क्या था, ये पीजेंट से बेचारे, इनके ऊपर यही है जो कमा रहे हैं, प्रीस्ट को दे दो, अ, राजा को दे दो, ये भी अपनी जिंदगी से बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे और इसके चलते इन्होंने काफ़ी ज़्यादा जो है वो सपोर्ट करा, अ, बुद्धा को भी और महावीरा को भी। जो मर्चेंट्स या फिर सेठी जिसे आज भी बोलते हैं ना, सेठ वगैरह, है ना, इन्होंने गिफ्ट वगैरह भी दिए हैं बुद्धा को और उनके जो भी डिसिपल्स थे उनको भी।
अब देखिए वैश्यास ने सपोर्ट करा JAINISM को और BUDDHISM को। क्यों सपोर्ट करा, उसके कुछ रीजंस हैं। पहला रीजन तो ये है कि देखिए ये कोई अटैच नहीं थे कोई भी आ, मतलब पहली चीज़ तो ये जो नया वाला जो रिलीजन था, है ना, ये रिलीजन जो है कोई एग्जिस्टिंग वर्ण सिस्टम को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देता था ये, है ना, ये did not attach any importance to the existing varna system. दूसरी बात ये जो है उस समय वर्ण सिस्टम था ना, पहले समझिएगा वर्ण सिस्टम जो था इस तरह की कोई वर्ण सिस्टम इसमें था नहीं। दूसरी बात ये कि पढ़ाते थे ये धर्म, दोनों ही धर्म क्या बोल रहे थे, चाहे वो JAINISM हो चाहे वो BUDDHISM हो, दोनों ही धर्म कहते थे भैया लड़ाई झगड़ा मत करो, नॉन वायलेंस ये पढ़ाते थे, है ना, जिसकी वजह से अगर लड़ाई दंगा नहीं होगा तो ऑब्वियस सी बात है कि दो दो किंगडम्स में अगर लड़ाई नहीं होगी तो ट्रेड वगैरह बढ़ जाएगी, है ना, ट्रेड वगैरह बढ़ेगी तो बहुत बढ़िया जो है वो वैश्यास जो है ऑब्वियस सी बात है कि मर्चेंट्स हैं तो भाई फले फूलेंगे, है ना। अब देखिए जो Brahmanical law books, law books जानते हैं धर्म सूत्रास क्या होती हैं, धर्म सूत्रास लॉ बुक्स होती हैं, है ना। तो अब लॉ बुक्स में क्या होता क्या था कि जो ब्राह्मण्स की जो लॉ बुक्स थी धर्म सूत्रास, उसमें लिखा हुआ था कि पैसा देना मतलब लेंड करना पैसा, है ना, लेंडिंग मनी जो है वो यहाँ पे गलत है, है ना, आ, किसी भी इंसान के आ, जो है मतलब में ये चीज़ें गलत है, है ना। अब जो लोग जो इंटरेस्ट लेंगे नहीं, पैसा देंगे नहीं, अब मर्चेंट्स का काम क्या होता है भैया, पैसा लिया या पैसा दिया, सेठ वगैरह क्या करते हैं, तो इनके लिए क्या था कि भाई ये चीज़ तो भैया इनको लॉस दे रही थी, है ना, जो पैसा देना चाहते थे ट्रेड के चक्कर में, अब दे नहीं पाए थे, क्यों? क्योंकि भैया ऑब्वियस सी बात है कि ब्राह्मण्स की धर्म सूत्रास में लिखा हुआ है कि ये गलत चीज़ है, है ना। तो ये भी चाहते थे कि भैया मेरा जल्दी से सोशल स्टेटस और बढ़े तो हम पैसे वगैरह लेंड वेंड कर पाए, है ना। तो इस वजह से भी इनको काफ़ी पसंद आया था JAINISM और BUDDHISM, ठीक है। और जो ओल्ड फैशन पीपल थे, है ना, उनको कुछ ये मतलब कॉइन वगैरह का यूज़, इनको जो सिल्वर के, कॉपर के, गोल्ड के कॉइन का यूज़ इनको कुछ खास इसमें इंटरेस्ट नहीं था। इनको कोई नई नई ड्रेसेस, लग्जरी वगैरह इनको नहीं पसंद थी और इनको लड़ाई दंगा तो बिल्कुल ही नहीं पसंद था, है ना। और JAINISM और BUDDHISM बताएं तो वो तो कह ही रहे थे बिल्कुल सिंपल लाइफ देंगे तुमको, एसेटिक लिविंग देंगे, बिल्कुल प्रॉपर, है ना, बहुत ही शांति से जियोगे, सब मोह माया है वाला सीन। अब हम बात करेंगे यहाँ पे वर्धमान महावीरा, सबसे पहले JAINISM के बारे में। तो देखिए वर्धमान महावीरा, वर्धमान महावीरा, इनका जन्म हुआ, देख सकते हैं आप, इनका जन्म हुआ 580 बीसी में। एक गांव था, एक विलेज था वैशाली के पास में, जो कि आपका आइडेंटिकल था with the Basarha in the district of Vaishali, north Bihar में जो पड़ती है, ठीक है। इनके फादर जो थे वो फेमस क्षत्रिय क्लैन के जो है हेड हुआ करते थे, और जो इनकी माता थी वो एक लिच्छवी प्रिंसेस थी। ये कनेक्टेड थे रॉयल फैमिली, जो मगध की काफी रॉयल फैमिली थी उससे काफी कनेक्टेड थे ये। स्टार्टिंग में क्या हुआ कि कहानी की तरह सुनिएगा, ठीक है। स्टार्टिंग में क्या हुआ कि इन्होंने अपनी जिंदगी जो है वो एक हाउस होल्डर के तौर पे अपनी लाइफ जो है वो बिताई। बट जब ये तीस साल के हुए तो इन्होंने सब जो है छोड़ दिया ये मोह माया, है ना, और ये एक मतलब एक तरीके से कह सकते हैं एस्थेटिक बन गए कि भैया सब कुछ जो है वो हम छोड़ रहे हैं, घर द्वार से दूर चले गए और ये घूमते रहे, टहलते रहे, बारह सालों तक के लिए टहलते रहे। हम्म एक गांव में मतलब एक विलेज में एक दिन से ज्यादा नहीं रुकते थे और एक टाउन में मतलब एक शहर में पांच दिन से ज्यादा नहीं रुकते थे। इन्होंने पता है, इन्होंने बारह सालों तक के लिए अपने कपड़ों को नहीं बदला। और जब इन्हें परफेक्ट नॉलेज, जिसे कैवल्य बोलते हैं, बयालीस साल की उम्र में जब इनको ये फोर्टी टू इयर्स की एज में ये इनको मिल गई, तो उसके बाद इन्होंने पूरी तरह से ही अपने कपड़े त्याग दिए। हम्म? कैवल्य के बाद मतलब ये परफेक्ट नॉलेज के बाद इन्होंने जो है दुख दर्द पे सब पे जो है वो जो है क्या कहते हैं कॉन्कर कर लिया उसको, मतलब उस पर विजय पाली, है ना। और यहाँ पे दुख हो गया, दर्द होगा, खुशियां होगी, सब पे विजय पाली और इन्हें इसलिए महावीरा कहा जाने लगा, या फिर आप कह सकते हो ग्रेट हीरो या जिना, ठीक है। और इसलिए इनके फॉलोवर्स को जैन्स बोलते हैं। इन्होंने अपने रिलीजन को तीस सालों तक के लिए फैलाया, प्रोपोगेट करा और इनकी डेथ हो गई जब ये 72 इयर्स के थे और 468 बीसी में इनकी डेथ हुई है एक जगह पे, जिस जगह का नाम था पावनपुरी, जो कि आज जो राजगीर है, मॉडर्न राजगीर है, उसके पास में पड़ती है। अब आइए कुछ बात करते हैं क्या पढ़ाया इन्होंने, डॉक्ट्रिन्स क्या हैं JAINISM के। तो JAINISM ने कुछ पांच बातें पढ़ाई, है ना, इनके कुछ पांच डॉक्ट्रिन्स है। पहला कि डू नॉट कमिट वायलेंस, लड़ाई दंगा मत करो। दूसरा, do not tell a lie, झूठ मत बोलो। तीसरा, डू नॉट स्टील, चोरी मत करो। चौथा, डू नॉट अक्वायर प्रॉपर्टी, है ना, जब किसी की प्रॉपर्टी हड़पो मत। और पांचवा, ऑब्जर्व कॉन्टिनेंस, मतलब ब्रह्मचार्य, ठीक है। तो it is that only fifth doctrine, जो ये पांचवा है ऑब्जर्व कॉन्टिनेंस वाला, ब्रह्मचार्य वाला, कहा जाता है कि यही सिर्फ महावीरा ने ऐड करा है, बाकी सारे जो पहले के जो चार हैं ये जो है वो इनके जो प्रीवियस टीचर्स थे उनके द्वारा लिए गए हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पहले गुरु तो थे नहीं, है ना, ये ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकार थे महावीरा, है ना। तो जो पहले के, इनके पहले के जो बाकी के तेईस थे उनके में से कुछ टीचिंग्स में से ये बाकी के चार जो है वो लिए गए हैं और ये पांचवा वाला इन्होंने खुद ऐड करा है। उसके बाद देखिए परसव, दो प्रेडिसेसर हैं महावीरा के, मतलब इनके पहले जो थे, इन्होंने अपने फॉलोवर से कहा था कि तुम अपर और लोअर पोर्शन अपनी बॉडी का कवर कर सकते हो, बट महावीरा ने कहा कि तुम पूरी तरह से ही सब कुछ डिस्कार्ड कर दो और पूरी तरह से ही न्यूड रहो, नेकेड, ठीक है। बाद में JAINISM को डिवाइड कर दिया गया दो सेक्शंस में। पहला का नाम था श्वेतंबरास, जो ऐसे मॉन्क्स, है ना, ऐसे जो है मॉन्क्स या फिर नन्स श्वेतंबरा सेक्ट में आते थे, जो कि सफेद रंग के कपड़े पहनते थे, है ना। तो ऐसे याद रखिएगा, श्वेत मतलब सफेद, श्वेत मतलब सफेद। और दिगंबरास, दिगंबरास जो कि अपने मतलब नेकेड रहते थे, मतलब ये कपड़े बिल्कुल भी नहीं पहनते थे, ठीक है। तो श्वेत से याद कर लेंगे, दूसरे वाले मतलब नेकेड थे। अब देखिए JAINISM जो है वो रिकॉग्नाइज करते हैं गॉड्स की एग्जिस्टेंस, ठीक है, कि JAINISM कहते हैं कि हाँ ईश्वर होते हैं, बट इनको जिना से मतलब मनुष्य के ये समझ लो इनको नीचे रखेंगे, मतलब इनका कहने का मतलब है मनुष्य के अंदर सब कुछ है, है ना। ये वर्ण सिस्टम को बुरा नहीं कहते थे, बट BUDDHISM कहता था, समझिए बात को, है ना। ये they did not condemned the varna system as BUDDHISM did, काफी इंपॉर्टेंट चीज है, समझ के चलिएगा। महावीरा के हिसाब से एक इंसान जो कि लोअर या फिर हायर वर्ण में पैदा हुआ है, है ना, ये उसके कर्मों का नतीजा है जो उसने अपने पिछले जन्म में करे हैं। महावीरा एक ह्यूमन वैल्यूज को चंडाला के तौर पे देखते थे और JAINISM मेनली एम करता है at the attainment of freedom from worldly bonds, की मतलब जो तुम्हारी मोह माया है, सब मोह माया है, है ना, इससे तुम आजादी पालो। JAINISM यही कहलाता है, यही कहता है। इनकी ओपिनियन में एक इंसान जो है अगर प्योर लाइफ जिएगा, है ना, तो मतलब क्या है, in his opinion through one's pure life one from lower caste can also attain liberation. अगर एक इंसान जो है वो छोटी जात का भी है, छोटे कास्ट का भी है, तो भी अगर वो प्योर जिंदगी जीता है तो भी वो जो है वो निर्वाण पा सकता है, लिबरेशन पा सकता है, ठीक है, ये आज़ादी पा सकता है, ठीक है। ये काफ़ी ज़रूरी नहीं है कि कोई भी रिचुअल या फिर मतलब it is not necessary to use any ritual for acquiring such liberation. अगर आपको लिबरेशन चाहिए तो कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई रिचुअल या कोई सेक्रीफाइस करना पड़े। फुल नॉलेज, एक्शन और लिबरेशन, ये माना जाता है कि ये थ्री जेम्स हैं, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट है, है जेम्स हैं ऑफ ओरेटर्स ऑफ JAINISM. तो इनका क्या है कि भाई फुल नॉलेज हो तुम्हारे पास, एक्शन तुम्हारे अच्छे हों और तुम लिबरेशन पा जाओगे। JAINISM का स्प्रेड कैसे हुआ जानते हैं? तो खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए क्या हुआ था कि फैमिन आ गया था, और फैमिन का मतलब होता है भुखमरी, ठीक है, शॉर्टेज ऑफ फूड। तो प्रोटेक्ट करने के लिए खुद को इससे कई सारे जैन जो हैं वो साउथ चले गए, और लीडरशिप किसकी थी? भद्रबाहु की, है ना। लेकिन बाकी जो थे वो रहे मगध में ही रहे, और उस समय जो मगध के लीडर थे उनके सारे के, उनका नाम था स्थल बहु, ठीक है, स्थल बहु। तो जो साउथ चले गए थे, जो साउथ चले गए थे उनको दिगंबराज बोलने लगे, मतलब जो नेकेड वाले हैं, और जो मगध में रहे मगधियंस उनको श्वेतंबराज बोलने लगे, जो कि सफेद कपड़ों वाले हैं। जैन के मोनास्टिक एस्टेब्लिशन, है ना, ये कर्नाटका में भी बहुत सारे जो है वो क्या कहते हैं मोनास्ट्रीज बनी, है ना, इनको ग्रांट करा गया by the land of kings for their support. Jainism जो है वो कलिंगा में भी पहुंचा, जो कि उड़ीसा में पड़ता है, मालवा, गुजरात, राजस्थान और तमिलनाडु में भी फैला। क्या क्या JAINISM ने कंट्रीब्यूट करा हमारी सोसाइटी में? तो देखिए JAINISM ने मिटिगेट करा ईविल, जो कि वर्ण के सिस्टम के ईविल्स थे, है ना, बहुत ज़्यादा परेशान कर रखा था वर्ण ऑर्डर के, है ना, इसमें इस, इससे थोड़ा छुटकारा दिलाया, है ना, जो रिचुअल्स वगैरह इतने होते थे वैदिक रिलीजन में, इससे छुटकारा दिलाया। जो अर्ली जैन्स थे इन्होंने कहा कि भाई देखो संस्कृत लैंग्वेज को तुम मत यूज़ करो, है ना, जो कि ब्राह्मण सबसे ज़्यादा यूज़ करते हैं, है ना। तो होता क्या था कि भाई ब्राह्मण्स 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 ही यूज़ करेंगे, शूद्रा को मना है वेद पढ़ना, ये पढ़ना, वो पढ़ना। तो इन्होंने कहा तुम डिस्कार्ड कर दो, है ना, इसको, इसको मत यूज़ करो तुम संस्कृत लैंग्वेज को, है ना। और इन्होंने कहा कि भैया इसकी जगह पे तुम प्राकृत लैंग्वेज का यूज़ करो जो कि आम जनता यूज़ करेगी, है ना, और जो है टीच करने के लिए, अपनी चीज़ें को पढ़ाने दिखाने के लिए, समझाने के लिए, तो तुम प्राकृत लैंग्वेज का यूज़ करो। जो रिलीजियस लिटरेचर है वो अर्ध मगधी में लिखे गए। किसमें लिखे गए? अर्ध मगधी में लिखे गए।
ठीक है, फिर समझिए जो रिलीजियस लिटरेचर है वो लिखे गए थे अर्धमगधी में और टेक्स्ट जो थे वहाँ वो फाइनली कंपाइल करे गए हैं, मतलब एक साथ जो है सब मिला लू के लिखे गए हैं ये सिक्स सेंचुरी में गुजरात में, है ना। गुजरात में एक जगह है वल्लाभी, वहाँ पे काम करा गया है, है ना, और एक ग्रेट सेंटर है एजुकेशन के लिए। अब देखिए कई सारी लैंग्वेजेस डेवलप हुई हैं, प्राकृत लैंग्वेज से निकल के आई हैं। पर्टिकुलरली अगर हम सौराष्ट्री को देखें, है ना, जिससे मराठी लैंग्वेज निकली है, तो ये ये सौराष्ट्री लैंग्वेज जो है वो प्राकृत से ही निकल के आई है। जैन्स वगैरह ने कंपोज करे हैं अर्लीस्ट इंपॉर्टेंट वर्क्स जो कि अपभ्रंशा में ही थे और इनकी जो पहली ग्रामर थी। जैन्स वगैरह ने कुछ बहुत बढ़िया यूज करा है, है ना, संस्कृत का, और कंट्रीब्यूट भी करा है कन्नड़ लैंग्वेज की ग्रोथ में। अब हम बात करेंगे गौतम बुद्ध के बारे में और बुद्धिज्म के बारे में। तो देखिए गौतम बुद्ध या सिद्धार्था ये कंटेम्प्रेरी थे महावीरा के, मतलब महावीरा के टाइम पे ही ये थे। और ये 563 बीसी में इनका जन्म हुआ एक फैमिली में जो कि कपिल वस्तु लुम्बिनी में थी, जो कि आपका फुट हिल्स ऑफ नेपाल में पड़ती है। जो ये गौतम थे, गौतम बुद्ध थे, इनके जो फादर थे वो थे किंग शुद्धोधना, जो कि लीडर थे शाक्या क्लैन के, in what was the growing state of Kosala. ठीक है, इनकी जो मदर थी उनका नाम था क्वीन माया देवी, ये प्रिंसेस थी कोसाला डायनेस्टी की, सॉरी कोसाला डायनेस्टी की। तो मतलब जो गौतम आ, के जो फादर थे वो शुद्धोधना नाम था उनका, लीडर थे शाक्या क्लैन के, in what was the growing state of Kosala. और इनकी जो मदर थी वो क्वीन माया देवी थी, ये प्रिंसेस थी फ्रॉम the Kosala dynasty. काफ़ी शादी इनकी जल्दी हो गई थी, बट मैरिड लाइफ काफ़ी मतलब कोई इंटरेस्ट था नहीं इनको। और 29 की एज में जैसे कि महावीरा ने किया, इन्होंने भी घर को छोड़ दिया था और ये इधर उधर टहलते रहे करीब सात सालों के लिए। और फिर इनको नॉलेज मिली जब ये 35 इयर्स के थे, मतलब 35 साल के थे, और इनको ये नॉलेज मिली है बोध गया में, ठीक है, एक पीपल के पेड़ के नीचे, एक पीपल ट्री के नीचे। और यहाँ से इनको जो है वो कहने लग गए बुद्धा या फिर एनलाइटेंड, है ना, बुद्धा इनका नाम यहाँ पे से रखा गया। अब जो गौतम बुद्धा है इन्होंने अपना पहला सरमन जो है, याद रखिएगा इनके सरमन्स के बारे में, तो पहला सरमन इन्होंने सारनाथ में दिया था, बनारस में, है ना। तो जो है इन्होंने जो है यहाँ पे जो गौतम बुद्धा है इन्होंने डिलीवर करा था अपना पहला sermon at Sarnath in Banaras called the Dharma Chakra Pravartana Sutta. तो याद रखिएगा धम्म चक्र पवर्तन सुत्ता, तो ये पहला सरमन जो था उसको जो है वो इसको इन्होंने ये कहा। अब इनकी जो है डेथ की बात करें तो ये करीब 80 साल के थे, 80 इयर्स में इनकी डेथ हुई है 483 बीसी में, कुशीनगर में ऐसा हुआ। और ये आपका कसिया एक गांव है उसके पास में पड़ता है, देवरिया डिस्ट्रिक्ट में, ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में। अब हम कुछ पढ़ाएं क्या डॉक्ट्रीन्स थी आपकी बुद्धिज्म की।
क्या बिलीव्स थे? तो देखिए ये जो है वो इन्वॉल्व नहीं करते थे खुद को with fruitful fruitful fruitless controversies regarding the soul and the Brahma. ठीक है, ऐसा कुछ ये इसमें कुछ नहीं घुसते थे कि क्या है ये सोल, ब्रह्मा, है ना, इन सब चीज़ों में ये नहीं इतना घुसते थे। इन्होंने बात कही थी कि जो ये दुनिया है, जो वर्ल्ड है, ये दुखों से भरा हुआ एक जगह है, दुखों से भरी है, और जो लोग हैं वो अपनी इच्छाओं की वजह से ही इतना सफ़र करते हैं, है ना। और अब आज की डेट में हम देखें तो हम क्या है, हमारे इतने डिज़ायर्स हैं कि उस वजह से हमें एक आईफोन 11 प्रो चाहिए तो हम परेशान हैं, हमें एक बढ़िया घर चाहिए तो हम परेशान हैं, हमें बढ़िया जगह जो है वो जॉब चाहिए तो हम परेशान हैं, है ना। तो हम अपनी इच्छाओं से परेशान हैं, उन्होंने बात कही। अगर डिज़ायर पे अगर हम जो है अपना जो है वो कंट्रोल पा लें, अगर हम डिज़ायर को जीत लें, अगर हम अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल पा लें तो निर्वाण जो है वो हम पा सकते हैं, है ना। That is man will be free from the cycle of birth and the death, है ना। मोक्ष टाइप का जो होता है वो पा सकता है अगर इंसान अपनी इच्छाओं पे कंट्रोल पा ले। ठीक है, तो इन्होंने कुछ रिकमेंड करे, कुछ एट फोल्ड पाथ, है ना, जिसे हम लोग बोलते हैं। याद रखिएगा, बहुत कायदे से एक क्वेश्चन था, उसमें था अष्ट तंगिका मार्ग, ये क्या होते हैं, है ना। तो लोग भूल जाते हैं, उनको समझ नहीं आता उस समय क्या है क्या नहीं। तो एट फोल्ड पाथ को ही इसे बोलते हैं। ठीक है, तो ये दुख को खत्म करने के लिए उन्होंने आठ कुछ चीजें बताई कि कहा राइट ऑब्जर्वेशन, फिर कहा राइट डिटर्मिनेशन, कहा right speech, right action, right time, right excuse, right memory and right meditation. ठीक है, सही समझिए, सही डिटरमाइन करिए, है ना, जानिए, सही बोलिए, सही कर्म करिए, सही जो है वो वक्त का इंतजार करिए, सही टाइम का उपयोग करिए, है ना, राइट एक्सक्यूज दीजिए, राइट मेमोरी, और उसके बाद एक प्रॉपर मेडिटेशन सही से करिए। जो मेन आइटम है इनके सोशल कंडक्ट के वो है do not covet the property of others, जो कि एक बार JAINISM ने भी बोला है ये बात। ठीक है, कोई वायलेंस वगैरह मत करो, दारू वगैरह मत पियो, मतलब इंटॉक्सिकेंट्स को यूज मत करो, झूठ मत बोलो, है ना, do not speak a lie and do not indulge in the corrupt practices. ठीक है, कोई भी खराब चीजों में इन्वॉल्व मत हो। स्पेशल फीचर्स बताऊं बुद्धिज्म के एंड क्या वजह थी जो इतना वो फैल गया। तो देखिए बुद्धिज्म जो है वो रिकॉग्नाइज नहीं करता था existence of God and soul. तो ये बात याद रखिएगा कि JAINISM जो है कहता था कि हाँ भगवान होते हैं, बट वो जिना के नीचे रखता था। वही जगह बुद्धिज्म की बात करें तो बुद्धिज्म जो है कहता ही नहीं था, रिकॉग्नाइज नहीं करता था एग्जिस्टेंट गॉड और सोल की, है ना। और जो इनकी जो संघ संघा हुआ करते थे, संघ या फिर आप कह सकते हो रिलीजियस ऑर्डर, उसमें औरतों को भी इन्वॉल्व करा गया था, है ना। और यहाँ पे जो है that's brought at par with men, संघा जो के जो डोर थे वो ओपन थे हर एक इंसान के लिए, चाहे आदमी हो चाहे औरत हो, है ना। In comparison to the Brahmanism, अगर हम ब्राह्मणिज्म के कंपैरिजन में देखें तो बुद्धिज्म जो है वो काफ़ी लिबरल था, डेमोक्रेटिक था, सबके लिए था, है ना, काफ़ी ज़्यादा इसमें जो है आज़ादी थी। इन्होंने कोशिश करी कि ये बुराइयों से लड़ें, है ना, अच्छाई से लड़ें, मतलब अच्छाई की मदद लेके बुराइयों से लड़ें, मतलब फाइट ईविल बाय गुडनेस, ठीक है, और एंड हेट्रेड बाय लव, और नफरत से जो है लड़ा जा सकता है प्यार से, ये बात इन्होंने कोशिश करी। इन्होंने पाली लैंग्वेज का यूज़ करा जो कि लैंग्वेज थी लोगों की, कॉमन पीपल की, है ना, और इस वजह से क्या हुआ कि बुद्धिज्म इतना ज़्यादा फैल भी पाया। तीन जो मेन एलिमेंट्स हैं बुद्धिज्म के वो है, एक है बुद्धा, एक है संघा और दूसरा है धम्मा। तो जो लोग थे मगध के, कोसाला के और कौशाम्बी के, इन्होंने इस रिलीजन को काफी मात्रा में अडॉप्ट भी करा। एक famous Mauryan king Ashoka the great, है ना, ना इन्होंने बुद्धिज्म को एम्ब्रेस करा है। और क्या हुआ था, इन्होंने ही स्प्रेड करा है बुद्धिज्म को सेंट्रल एशिया में, वेस्ट एशिया में, श्रीलंका में, तो अपने बच्चों को ही भेजा था इन्होंने स्प्रेड करने के लिए। अब क्या कॉजेस थे कि बुद्धिज्म जो है वो डिक्लाइन हो गया, है ना, क्यों डाउनफॉल हुआ बुद्धिज्म का, आइए जानते हैं। देखिए पहली क्या था कि भैया देखो इनकी जो संघा है यहाँ पे औरतें भी जा सकती थी, तो अब औरतों को इन्होंने क्या करा था, ये लस्ट से देखने लगे थे, इनकी नज़र खराब हो गई थी। इन्होंने पाली लैंग्वेज को गिव अप कर दिया था और संस्कृत को यहाँ पे अडॉप्ट कर लिया गया था और गिफ्ट लेना भी शुरू कर दिया था, है ना, तो लालच इनके मन में आ गया था। तीसरी बात, एक नया फॉर्म बुद्धिज्म जिसे हम लोग वज्रयाना कहते हैं, ये भी ओरिजिनेटेड हो गया था महायाना ट्रेडिशन से। साथ ही साथ टर्किश इन्वेडर्स जो आए थे, है ना, अब तो टर्किश इन्वेडर्स की वजह से अब जो बुद्धिज्म है ये डिसअपियर्ड हो गया था, अपनी मतलब इंडिया से ही शुरू हुआ और बताइए इंडिया से ही खत्म हो गया। इंपॉर्टेंस क्या रही है, इन्फ्लुएंस क्या करा बुद्धिज्म ने हमारे सोसाइटी में, तो जानते हैं। तो अर्लीस्ट बुद्धिस्ट टेक्स्ट सुत्त निपता ये बात कहता है cattle to be the giver of food, कि मतलब जो ये हमारे पशु हैं यही हमको खाना देते हैं, है ना, ब्यूटी है और हैप्पीनेस है, एंड इस वजह से इनको प्रोटेक्ट करना हमारा पहला कर्तव्य है। दूसरी बात, नॉन वॉयलेंस, झगड़ा मत करो। तीसरी बात, Buddhist monastery is developed as great centres, है ना, जो बुद्धिस्ट की मोनास्ट्रीज नहीं है काफ़ी बढ़िया सेंटर्स बन के आए, है ना, और यहाँ पे काफ़ी अच्छी पढ़ाई वढ़ाई हो सकती थी, है ना। कॉल्ड द रेजिडेंशियल यूनिवर्सिटी, जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी आप जानते हैं, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी आप जानते हैं बिहार की, तो ये सब बुद्धिस्ट मोनास्ट्रीज जो है यहाँ पे काफ़ी हेल्प करी। और ग्रीक और इंडियन स्कल्पचर्स ने एक साथ काम करा और एक नए तरह की आर्ट बनाई जिसे हम लोग गांधारा आर्ट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा लेसन भी कंप्लीट हुआ। अगर वीडियो अच्छा लगा लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, अपना कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर छोड़िए, वो बहुत अच्छा लगता है मुझे अप्रिसिएशन आप लोगों का। बाकी ये वीडियो आपको FACEBOOK पे मिलेगी, FACEBOOK पे देख रहे हैं तो यूट्यूब पे भी मिलेगी, है ना। लाइक करिएगा पेज sirf IAS को देखिएगा, ट्विटर इंस्टाग्राम टेलीग्राम की आईडीज़ भी सारी के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। बाकी ज्वाइन करके अगर मेरी मेंबरशिप भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन बटन से कर सकते हैं, देख लीजिएगा वहाँ आपको क्या पर्क्स प्रोवाइड हो रही हैं। Thank you so much for discussion, have a wonderful day ahead, take care.